Hello everyone, welcome back to Organise Learning channel. अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें। तो शिक्षा निदेशालय दिल्ली सरकार द्वारा 16 अक्टूबर 2021 के लिए कार्यपत्रिका क्रम संख्या छप्पन कक्षा नर्सरी के लिए कार्यपत्रिका है। यहाँ विद्यार्थी अपना नाम लिखेंगे और यहाँ अपने शिक्षक या शिक्षिका का नाम लिखेंगे। नमस्ते प्यारे बच्चों, हम आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ होंगे। आइए आज एक कहानी सुनते हैं, पलक की पायल। पलक पहाड़ों के पास एक गांव में रहती थी। तो कहाँ पर रहती थी पलक? पहाड़ों के पास एक गांव था, उसमें उसे पतंग उड़ाने का बहुत शौक था। तो किस चीज़ का शौक था उसे? पतंग उड़ाने का। वह रोज शाम को पतंग उड़ाने के लिए छत पर जाती। तो वह पतंग उड़ाने के लिए कहाँ पर जाती थी? छत पर, रोज शाम को। छत पर माँ ने बहुत सारे पौधे लगा रखे थे, जिनमें पालक, पुदीना, परमल इत्यादि के पौधे भी थे। तो छत पर क्या कर रखा था माँ ने? बहुत सारे पौधे लगाए हुए थे, जिनमें पालक के पौधे, पुदीना, परमल, इन सब के पौधे भी थे। एक शाम माँ खाना बनाने के लिए छत पर पालक और पुदीना तोड़ रही थी, तभी उनकी पायल की आवाज़ पलक के कानों में पड़ी। तो एक शाम को माँ क्या कर रही थी? खाना बनाने के लिए छत पर जो पौधे लगे हुए थे पालक और पुदीना के, उनको तोड़ रही थी, पालक और पुदीना को। तो तभी जो उनकी पायल की आवाज़ थी वह पलक के कानों में पड़ी। उसने माँ से कहा कि माँ, आपकी पायल की आवाज़ बहुत अच्छी है। तो उसने अपनी मम्मी को बोला कि आपकी पायल की आवाज़ तो बहुत अच्छी है, मुझे भी ऐसी पायल ला दीजिए। तो फिर उसने बोला कि मुझे भी ऐसी पायल ला कर दे दीजिए। तब माँ ने पलक को पायल दिलवाने का वादा किया और वह बहुत खुश हो गई। तो फिर उसकी मम्मी ने क्या किया, उसको पायल दिलवाने के लिए बोला और यह सुनकर पायल जो है बहुत खुश हो गई। अब आगे देखते हैं। तो देखो ये हमें कुछ चित्र दिए गए हैं और ये नीचे उनके नाम है, तो हम इन नामों को बहुत ध्यान से पढ़ेंगे। तो ये क्या है? पहाड़, ये पतंग, ये पालक, ये पुदीना, ये पायल और ये पैर। आशा करते हैं कि आपको यह कहानी पसंद आई होगी। तो ये कहानी आशा करते हैं कि आपको पसंद आई होगी। आइए अब इसके बारे में चर्चा करें। तो अब इसके बारे में हम चर्चा करते हैं। तो गांव में कौन रहता था? तो कौन रहता था? पलक रहती थी ना। गांव किसके पास था? कहाँ पर था गांव? पहाड़ों के पास, ठीक है। पलक को क्या उड़ाने का शौक था? क्या उड़ाना पसंद था पलक को? पतंग। माँ ने आंगन में कौन सी सब्जियां उगाई हुई थी? कौन कौन सी थी? पालक और पुदीना। अब आगे देखते हैं। अब नीचे दिए गए चित्रों में से प अक्षर से शुरू होने वाले चित्रों पर गोला लगाइए। तो ये हमें कुछ चित्र दिए गए हैं और इनके जो नाम है अगर वो प अक्षर से शुरू होते हैं तो उन, हम उन पर गोला लगाएंगे। तो ये देखिए, ये क्या है? ये है पहिया, तो पहिया पर हम गोला लगाएंगे। फिर ये है पपीता, पपीता पर भी गोला लगाएंगे। तितली त से शुरू होती है, इस पर गोला नहीं लगाएंगे। फिर ये है पंखा, तो इस पर भी हम गोला लगाएंगे। फिर ये क्या है? पुल, पुल पर भी हम गोला लगाएंगे। फिर ये क्या है? गिलास, ये ग से शुरू होता है तो इस पर गोला नहीं लगाएंगे। या फिर ये अगर गिलास की जगह पानी भी हो सकता है तो आप गोला लगा सकते हैं। अगर ये पानी है तो आप प से शुरू हो रहा है तो आप गोला लगा सकते हैं, और अगर ये गिलास है तो गिलास पर गोला नहीं लगाएंगे। फिर ये क्या है? पेड़, पेड़ भी प से शुरू हो रहा है तो हम इस पर गोला लगाएंगे। और ये क्या है? फूल, फूल तो फ से शुरू होता है तो इस पर हम गोला नहीं लगाएंगे। तो इस तरीके से हम प अक्षर से शुरू होने वाले सारे चित्रों पर गोला लगा लेंगे। आइए अब नीचे दिए गए पतंग के चित्र अखबार के छोटे छोटे टुकड़े काट कर चिपकाएं। ये हमें नीचे पतंग का चित्र दिया गया है, तो आप क्या करेंगे, ये जो चित्र है इसको जब निकालेंगे तो इस पर आप अखबार के छोटे छोटे टुकड़े लेंगे और उनको इस पतंग पर ऐसे ही इन शेप्स में काट कर जो है आप इस पर चिपकाएंगे। ठीक है, अब आगे देखते हैं। अभिभावकों के लिए एक सुझाव रहेगा, बच्चे को घर में प अक्षर से शुरू होने वाली वस्तुएं दिखाकर उनकी पहली आवाज़ की पहचान करवाई जा सकती है। तो आप बच्चों को घर में जो प अक्षर से शुरू होने वाली चीज़ें हैं उनको दिखा सकते हैं और उनकी पहली आवाज़ की पहचान आप उनको करा सकते हैं। जैसे कि पानी, ये प से शुरू होता है, फिर पंखा, ये भी प से शुरू होता है, पौधा, ये भी प से, पत्ता प से, पपीता प से। तो इस तरीके से आप कोई भी घर में जो चीज़ें प से शुरू होती हैं उनको दिखा सकते हैं और बच्चे को पहले अक्षर की पहचान करवा सकते हैं। और इसी के साथ साथ कोरोना से बचने के लिए keep maintaining physical distance of six six feet और टू यार्ड्स। तो कोरोना से बचने के लिए सभी को छः फीट या दो गज़ की शारीरिक दूरी बनाकर रखनी है। तो आशा है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।